I give you my heart.
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल अध्ययन में और मैं चंद्रवर्धन आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं माफ़ी चाहता हूं कि दो तीन दिन तक कोई वीडियो दे नहीं पाया, कुछ मजबूरियां थी और होली का एंजॉयमेंट भी आप लोगों का होगा, तो होली के कारण और कुछ और मजबूरियां थी, कोचिंग खोल रहा हूँ मैं, तो उसके कारण जो है दो तीन दिन तक नोट्स नहीं दे पाया। आज जहाँ से हमने छोड़ा था पाँच से सात तारीख का, हम लोग पाँच से सात मार्च 2020 का हम लोग करंट अफेयर्स पढ़ रहे थे और ये दस नंबर पॉइंट सौर चरखा मिशन तक हम लोग पढ़ चुके थे। उसके आगे से आज वीडियो स्टार्ट कर रहा हूँ और आज का टारगेट है कि अभी तक का जितना भी करंट अफेयर्स है तेरह तारीख तक का हम लोग आज अपडेट कर लेंगे। आज पंद्रह तारीख है और देखते हैं, सीधा पॉइंट पर आते हैं और देखते हैं आज का पहला पॉइंट क्या है। तो मैक बाइंडिंग, मैक बाइंडिंग आज का पहला पॉइंट है। जे एंड के में इंटरनेट उपयोग के लिए निर्दिष्ट शर्त, मतलब जम्मू और कश्मीर में अगर इंटरनेट उपयोग करना है तो उसके लिए एक शर्त है जिसे मैक बाइंडिंग कहा जाता है। अब क्या शर्त है वो देख लेते हैं। सरकार द्वारा जारी एक हालिया आदेश के अनुसार जम्मू और कश्मीर में इंटरनेट को बहाल कर दिया गया है, लेकिन कनेक्टिविटी को मैक बाइंडिंग के साथ उपलब्ध कराया जाएगा। अब ये मैक बाइंडिंग क्या है देख लेते हैं दोस्तों। प्रत्येक डिवाइस में एक मीडिया एक्सेस कंट्रोल मैक होता है। मैक नंबर आप जानते होंगे, हर एक मोबाइल में होगा मैक नंबर, जो कि आपके बैटरी के पीछे लिखी रहती है, ठीक है। एक हार्डवेयर पहचान संख्या होती है जो इसके लिए जो इसके लिए विशिष्ट होती है। मतलब हर डिवाइस का जो मैक नंबर होता है वह विशेष होता है। एक डिवाइस का जो मैक नंबर है वो दूसरे डिवाइस का नहीं हो सकता। और इंटरनेट एक्सेस करते समय प्रत्येक डिवाइस को एक आईपी एड्रेस भी दिया जाता है, यह भी आप जानते होंगे। अगर आप थोड़े भी इंटरनेट फ्रेंडली हैं तो ये बात जानते होंगे। मैक बाइंडिंग का अर्थ अनिवार्य रूप से मैक और आईपी पते को एक साथ बांधना है। मतलब आपका जो मैक है और और जो आपका आईपी एड्रेस है वो दोनों एक दूसरे से बाइंड हो जाता है, बंध जाता है, ठीक है, ताकि उस आईपी पते से सभी अनुरोधों को केवल उस विशेष मैक पते वाले कंप्यूटर द्वारा सेवा दी जाए। मतलब अगर उस आईपी आईडी से, आईपी एड्रेस से इंटरनेट एक्सेस करने के लिए कोई भी रिक्वेस्ट जाता है तो केवल उसी कंप्यूटर, उस विशेष कंप्यूटर जिसका मैक नंबर वहाँ पता है, केवल उसी को कंप्यूटर इंटरनेट की सेवा दी जाएगी। बाकी कोई भी दूसरा सेम आईपी एड्रेस से दूसरे किसी लैपटॉप से या फिर कंप्यूटर से या फिर मोबाइल से इंटरनेट एक्सेस नहीं कर सकता है। वास्तव में इसका मतलब है कि यदि आईपी एड्रेस या मैक पता बदल जाता है या मैक आईडी बदल जाता है तो डिवाइस इंटरनेट तक नहीं पहुंच सकता, मतलब डिवाइस को इंटरनेट की सेवा बहाल नहीं होगी। इसके अलावा निगरानी अधिकारी उस विशिष्ट प्रणाली का पता लगा सकते हैं जहां से एक विशेष ऑनलाइन गतिविधि की गई है। वस्तुतः क्या होगा कि आप जैसे ही अपना डिवाइस ऑन करेंगे आपका मैक आईडी पता चल जाएगा और जैसे ही इंटरनेट एक्सेस करने के लिए अपना आप आईपी एड्रेस से एक्सेस करने के लिए वहाँ रिक्वेस्ट देंगे, वैसे ही आपका आईपी एड्रेस और मैक दोनों अधिकारियों को पता चल जाएगा। अब यदि उनको लगता है कि आपका आईडी और जो मैक आईडी है और जो आईपी एड्रेस है वो सही है या फिर आप कोई गलत एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं है, तभी आपको इंटरनेट एक्सेस करने दिया जाएगा, वरना नहीं करने दिया जाएगा। आप गलत तरीके से अगर इंटरनेट एक्सेस करना भी चाहते हैं तो वो अधिकारियों को पता चल जाएगा और आपकी जो संदिग्ध गतिविधियां हैं उन पर नज़र रखना आसान होगा। तो ये है आपका मैक बाइंडिंग, ठीक है। अब मैक बाइंडिंग इसको इसलिए कहा गया है क्योंकि इस तकनीक में क्या होता है कि आपका जो मैक आईडी है और आईपी एड्रेस जो है वो एक दूसरे को से बाइंड हो जाता है, इसलिए इसको मैक बाइंडिंग कहा गया। अब देख लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट, ये है राम वन गमन पथ। मध्य प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री कमल नाथ की अध्यक्षता में राम वन गमन पथ निर्माण के लिए ट्रस्ट के गठन को मंजूरी दे दी गई, मंजूरी दे दी है। यह मार्ग चित्रकूट से अमरकंटक तक बनेगा। यह याद रखिएगा, यह पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि चित्रकूट से अमरकंटक तक बनेगा और कहाँ पर बनेगा? मध्य प्रदेश में बनेगा, जहां भगवान राम ने चौदह वर्ष तक वनवास काल में पत्नी सीता और छोटे भाई लक्ष्मण के साथ वनगमन किया था। आप को पता होगा चित्रकूट के घाट पर आपने सुना होगा ये दोहा। तो चित्रकूट से अमरकंटक तक यह जो है बनेगा। ट्रस्ट के पदेन सचिव जो होंगे वो प्रदेश के मुख्य सचिव होंगे, मतलब प्रदेश के, मध्य प्रदेश के जो मुख्य सचिव हैं, चीफ सेक्रेटरी हैं, वही इस ट्रस्ट के पदेन सचिव भी होंगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हिंद महासागर आयोग। हिंद महासागर आयोग यह इंपॉर्टेंट पॉइंट है प्रीलिम्स के लिहाज से, तो इसको जरूर ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। हाल ही में हिंद महासागर आयोग की सेशल्स में हुई मंत्रिपरिषद बैठक में भारत पर्यवेक्षक के रूप में शामिल हुआ। चूंकि हिंद महासागर आयोग का भारत परमानेंट मेंबर नहीं है, इसलिए पर्यवेक्षक के रूप में इसको शामिल किया गया है। हिंद महासागर आयोग क्या है? तो उन्नीस सौ बेरासी में स्थापित संगठन है, जिसे सेशल्स में विक्टोरिया समझौते द्वारा उन्नीस सौ चौरासी में संस्थागत बनाया गया था, ठीक है। इंस्टीट्यूशनलाइज किया गया था इसको 1984 में, और संगठन स्थापित कब हुआ था? 1982 में। तो ये दोनों याद रखिएगा, ठीक है। हिंद महासागर आयोग एक अंतर सरकारी संगठन है, मतलब इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, जो दक्षिण पश्चिम हिंद महासागर क्षेत्र में बेहतर सागरीय अभिशासन मतलब मैरीटाइम गवर्नेंस की दिशा में कार्य करता है तथा यह आयोग पश्चिमी हिंद महासागर के द्वीपीय राष्ट्रों को सामूहिक रूप से कार्य करने हेतु मंच प्रदान करता है। जो पश्चिमी हिंद महासागर के जितने भी द्वीपीय राष्ट्र हैं वो एक साथ एक मंच पर आकर के और सामूहिक निर्णय इसमें लेते हैं। वर्तमान में हिंद महासागर आयोग में कोमोरोस, मेडागास्कर, मॉरिशस, रीयूनियन मतलब फ्रांस के नियंत्रण में है यह, और सेशेल्स शामिल हैं। ठीक है, तो ये देश याद रखिएगा कि हिंद महासागर आयोग में कौन-कौन से देश शामिल हैं। वर्तमान में भारत के अलावा इस योग में चार चार पर्यवेक्षक देश और भी हैं। कौन-कौन है? तो चीन है, यूरोपीय यूनियन है, माल्टा है और international organisation of la Francophonie है। ठीक है, ओ I F जिसको बोलते हैं। तो ये चारों जो है भारत के अलावा पर्यवेक्षक है हिंद महासागर आयोग में, तो ये याद रखिएगा। ठीक है, अब भारत के लिए इसका महत्व क्या है? तो इससे भारत में भारत की पश्चिमी हिंद महासागर के इस प्रमुख क्षेत्रीय आयोग में आधिकारिक पहुंच सुनिश्चित होगी। यह आयोग पश्चिमी हिंद महासागर के द्वीपों के साथ भारत की कनेक्टिविटी को और बढ़ावा देगा, भारत का संपर्क और अधिक मजबूत होगा और संपर्क बढ़ेगी तो साझेदारी भी बढ़ेगी। भारत वर्तमान में हिंद महासागर में क्षेत्र हिंद महासागर क्षेत्र में अपनी स्थिति को मजबूत कर रहा है, क्योंकि चीन अपना वर्चस्व बढ़ाता जा रहा है। दक्षिणी आपका जो हिंद महासागर क्षेत्र है और जो आपका दक्षिणी चीन सागर है उसमें चीन बहुत तेज़ी से अपना वर्चस्व बढ़ाता जा रहा है, इसलिए भारत के लिए यह क्षेत्र बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ऐसे में ये द्वीपीय राष्ट्र भारत प्रशांत क्षेत्र में भारत की रणनीतिक पहुंच के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह कदम फ्रांस के साथ संबंधों में प्रगाढ़ता लाएगा, क्योंकि फ्रांस की पश्चिमी हिंद महासागर में मजबूत उपस्थिति है। पश्चिमी हिंद महासागर में फ्रांस जो है उसके बहुत सारे द्वीप हैं, ठीक है, उसके अधिकार वाले। यह भारत की सागर पहल, सागर पहल क्या है? इसका फुल फॉर्म है सागर का security and growth for all in the region, security and growth for all in the region. Region से मतलब यहाँ पर हिंद महासागर क्षेत्र से है, ठीक है। तो यह भारत की जो सागर पहल है उसकी नीति को और ज़्यादा मजबूत करता है, ठीक है। यह कदम पूर्वी अफ्रीका के साथ सुरक्षा सहयोग में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा, क्योंकि हिंद महासागर जो है वो पूर्वी अफ्रीका से जुड़ा हुआ है। अगर आप मैप पर देखेंगे तो आपको अंदाजा होगा, ठीक है। तो इसलिए यह कदम पूर्वी अफ्रीका के साथ सुरक्षा सहयोग में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। अब यहाँ पर कुछ राष्ट्र दिए हुए हैं जो कि हिंद महासागर क्षेत्र में है, तो इसको आप लोग थोड़ा पॉज करके और एक बार नज़र घुमा लीजिएगा, ठीक है, कि कौन-कौन से जो क्षेत्र हैं, जैसे भारतीय क्षेत्र में कौन-कौन से क्षेत्र जो जुड़े हुए हैं हिंद महासागर से, तो वेस्टर्न नेवल भारत का जो रणनीतिक जितना भी कमांड है उसके बारे में दिया हुआ है। वेस्टर्न नेवल कमांड मुंबई है, फॉरवर्ड ऑपरेटिंग बेस है, लक्षद्वीप है, फिर आपका साउदर्न नेवल कमांड है, कोची में, कोची है, इन सर्विसेज कमांड है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है, ईस्टर्न नेवल कमांड है विशाखापत्तनम में, ठीक है। तो ये सब जो है हिंद महासागर से जुड़ा हुआ है। उसी तरह से अन्य देशों के जो कमांड हैं या फिर जो भी हिंद महासागर से जुड़े क्षेत्र हैं उनके बारे में यहाँ पर दिया हुआ है, तो थोड़ा सा आप लोग नज़र इसमें घुमा लीजिएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। ग्रेट बैरियर रीफ में प्रवाल विरंजन क्या है? कोरल ब्लीचिंग इसको कहते हैं अंग्रेजी में, ठीक है, प्रवाल विरंजन। सबसे पहले तो देख लेते हैं प्रवाल क्या है और ग्रेट ग्रेट बैरियर रीफ क्या है। तो सबसे बड़े प्रवाल विरंजन की समस्या को झेलने के बाद इससे अब वैज्ञानिकों ने चेतावनी दी है कि ग्रेट बैरियर रीफ को आने वाले कुछ सप्ताह में गंभीर हीट स्ट्रेस का सामना करना पड़ सकता है। मतलब इससे पहले जो है ग्रेट बैरियर रीफ में कोरल ब्लीचिंग की समस्या जो है बहुत भयानक थी, जिस जिसे वो झेलता आ रहा था। अब जो है यहाँ पर बहुत ही सीवियर हीट स्ट्रेस का सामना इसको करना पड़ सकता है, ऐसा वैज्ञानिकों ने कहा है। अब ग्रेट बैरियर रीफ क्या है तो देख लेते हैं। ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर स्थित, ये देख लीजिए यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया है और ये है इसका पूर्वी तट, तो ये है आपका ग्रेट बैरियर रीफ, ठीक है। यह दरअसल मूंगे की चट्टान होती है जिसको हम लोग प्रवाल भित्ति कहते हैं, आगे देखेंगे हम लोग और। तो यह ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर स्थित ग्रेट बैरियर रीफ दुनिया की सबसे बड़ी और प्रमुख अवरोधक प्रवाल भित्ति है, ठीक है, इसीलिए इसको ग्रेट बैरियर रीफ कहा जाता है। बैरियर मतलब अवरोधक। यह ऑस्ट्रेलिया के क्वींसलैंड के उत्तर पूर्वी तट में मरीन पार्क के समानांतर 1200 मील तक फैली हुई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वींसलैंड किधर है, आप लोग इसमें देखिए, ये जो क्षेत्र है इसको क्वींसलैंड कहा जाता है, ठीक है। और इसी के इसी के पूर्वी तट पर मरीन पार्क के समानांतर 1200 मील क्षेत्र में यह फैला हुआ है, ठीक है। इसकी चौड़ाई 10 मील से 90 मील तक है। महाद्वीपीय तट से इसकी दूरी 10 से 150 मील दूर तक है, ठीक है। मतलब यह जो यह जो महाद्वीपीय तट है, यह जो सीमा है, इससे यह 10 से लेकर 150, ये जो दूरी है इसकी 150 मील तक है, ठीक है। समुद्री पर्यावरण में कोरल रीफ की कोरल रीफ की हिस्सेदारी एक फीसदी से भी कम है, ठीक है। इसके बावजूद लगभग 25 फीसदी समुद्री जीवन इन्हीं कोरल रीफ पर निर्भर करता है। इन कोरल रीफ में मछलियों की तकरीबन, अब इसका महत्व देख लीजिए कि 1500 प्रजातियां इसमें मछलियों की पाई जाती है, 411 तरह के सख्त मूंगे पाए जाते हैं, 134 तरह की प्रजाति की शार्क एवं रेज जो कि खास तरह की मछली होती है, पाई जाती है। यहाँ समुद्री कछुए की सात ऐसी प्रजातियाँ, सात प्रजातियाँ पाई जाती हैं और तीस तरह के समुद्री स्तनधारी जीव भी पाए जाते हैं जो विलुप्त होने की कगार पर है। तो यह इसका महत्व है। ग्रेट बैरियर बैरियर रीफ जो है बहुत महत्वपूर्ण है इसी कारण से, क्योंकि वहाँ पर जैव विविधता बहुत बड़ी बड़ी संख्या में पाई जाती है, बड़ी मात्रा में पाई जाती है। इसके साथ साथ यहाँ तकरीबन 630 प्रजाति की सूल चर्मी जैसे स्टारफिश और समुद्री अर्चिन भी पाई जाती है। ठीक है, तो देख सकते हैं आप बहुत सारी प्रजातियां यहाँ पर पाई जाती हैं, मछलियों की, मूंगे की और भी अन्य जो समुद्री अर्चिन है, स्टारफिश है इत्यादि की बहुत सारी प्रजातियां पाई जाती हैं। अब देख लेते हैं कोरल रीफ क्या है। प्रवाल भित्तियां मूंगे की चट्टान कोरल रीफ्स समुद्र के भीतर स्थित प्रवाल जीवों द्वारा छोड़े गए कैल्शियम कार्बोनेट से बनी होती है। यह याद रखिएगा कि कैल्शियम कार्बोनेट से यह बनी होती है, सी ए सी ओ थ्री जिसको कहते हैं। ठीक है, जस्ट अ मिनट। अब देख लेते हैं प्रवाल क्या होते हैं। तो प्रवाल जो है वो कठोर संरचना वाले चूना प्रधान जीव मतलब सिलेंट्रेटा पोलिप्स जिनको कहा जाता है वो होते हैं। इन प्रवालों की कठोर सतह के अंदर सहजीवी संबंध से उत्पन्न रंगीन शैवाल जूजैंथिली पाए जाते हैं। प्रवाल भित्तियों को विश्व के सागरीय जैव विविधता का उष्ण स्थल कहा जाता है, मतलब हॉट स्पॉट माना जाता है। इन्हें समुद्री वर्षा वन भी कहा जाता है। प्रायः बैरियर रीफ मतलब प्रवाल रोधिकाएं जो होती हैं वो उष्णकटिबंधीय या उपोष्णकटिबंधीय समुद्रों में मिलती हैं। यह भी याद रखिएगा कि किस प्रकार के समुद्रों में यह पाई जाती है, उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय समुद्रों में मिलती है, जहां तापमान 20 से 30 डिग्री सेल्सियस तक रहता है। ये शैल भित्तियां समुद्र तट से थोड़ी दूर हटकर पाई जाती हैं। इनमें से इन जिससे इनके बीच छिछले लैगून बन जाते हैं। छिछले मतलब सैलो, जिसका गहराई बहुत ही कम होता है, उस तरह का लैगून बन जाता है। प्रवाल कम गहराई पर पाए जाते हैं क्योंकि अधिक गहराई पर सूर्य का प्रकाश एवं ऑक्सीजन की कमी होती है। अब देख लेते हैं महत्व इसका क्या है। प्रवाल भित्तियां विश्व का दूसरा सबसे समृद्ध पारिस्थितिकी तंत्र होता है। यह न केवल अनेक प्रकार के जीवों एवं वनस्पतियों का आश्रय स्थल होता है, बल्कि इसका इस्तेमाल औषधियों में भी होता है। बहुत सी दर्द रोधी दवाओं के साथ साथ इसका इस्तेमाल डायबिटीज, बवासीर, मूत्र रोगों के उपचार में भी किया जाता है। ठीक है, तो इस कारण से प्रवाल भित्तियां बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कई अन्य उपयोगी पदार्थों जैसे छत्रक, छन्नक, फर्शी, पेंसिल, टाइल्स, श्रृंगार आदि में भी इनका प्रयोग किया जाता है। तेरह हजार, तेरह लाख अड़तालीस हजार वर्ग किलोमीटर में फैले ऑस्ट्रेलियाई ग्रेट बैरियर रीफ पर तकरीबन चौंसठ हजार लोगों की नौकरी निर्भर है। दुनिया भर से ग्रेट बैरियर रीफ को देखने आने वाले पर्यटकों की वजह से ऑस्ट्रेलिया को हर साल छः दशमलव चार अरब डॉलर करीब बयालीस हजार करोड़ रुपए की आय होती है। तो यह ऑस्ट्रेलिया के लिए कितना महत्वपूर्ण है यह आप सोच सकते हैं। अब इससे जुड़ी समस्याएं क्या हैं?
वो भी देख लेते हैं कि आखिर ये कोरल ब्लीचिंग क्या होती है और इसको समस्या किस बात की झेलनी पड़ती है। तो प्रवाल द्वीप जो है जैव विविधता के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं, लेकिन वर्तमान में इन्हें जलवायु परिवर्तन, उष्णकटिबंधीय चक्रवात, स्टारफिश सहित अनेक चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। इन्हीं चुनौतियों, अब इन चुनौतियों के बारे में नीचे संक्षेप में चर्चा की गई है, जिसे हम देख लेते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं, महासागरों में कार्बन डाइऑक्साइड के विलयन की बढ़ती मात्रा महासागरों की अम्लीयता में वृद्धि कर देती है, जिससे प्रवालों की मृत्यु हो जाती है। क्या होता है जब कार्बन डाइऑक्साइड महासागर में मिलता है कि अब कार्बन डाइऑक्साइड तो हर तरफ से निकल ही रहा है, जितना ज़्यादा प्रदूषण होगा उतना ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड होगा, ठीक है। तो जब यह महासागर ये पानी से मिलता है तो उसकी अम्लीयता में वृद्धि कर देता है। अब ये अम्लीयता जो है वो प्रवाल झेल नहीं पाते हैं और उनकी मृत्यु हो जाती है। प्रवाल खनन, अपरदन इत्यादि को रोकने हेतु बनाई गई रोधिका स्पीड बोट के द्वारा होने वाले गाद के निक्षेपण से भी प्रवालों को नुकसान पहुंचता है, ठीक है। अधिकांश एटॉल बाह्य जाति प्रवेश, मतलब बहुत ज़्यादा जो है बाहरी जातियों का जो प्रवेश हो जाता है इस क्षेत्र में, तो उससे भी इनको बहुत ही नुकसान होता है। इसके अलावा परमाणु बम परीक्षण इत्यादि है और भी अनेक मानवीय गतिविधियां हैं जिनसे ये विरूपित हो गए हैं, मतलब इनका विरंजन हुआ है, ब्लीचिंग हुआ है। औद्योगिक संकुलों से निष्कासित होने वाला जल इनके लिए संकट का कारण बन गया है। जो भी आपका औद्योगिक औद्योगिक क्षेत्र है वहाँ से जो प्रदूषित जल निकलता है वो महासागरों में मिलता है और वह जल जो है इनके लिए संकट का कारण बन गया है। इसके अतिरिक्त तेल रिसाव, मत्स्यन, पर्यटन आदि से भी <clears throat> प्रवाल द्वीपों को नुकसान पहुंचता है। तेल का जो रिसाव होता है समंदर के अंदर, या फिर जो मछली पकड़ने का काम होता है उसमें भी बहुत तरह की समस्या पैदा होती हैं। और पर्यटन इत्यादि में भी क्या होता है, पर्यटक जो आते हैं वो बहुत सारा कचरा वगैरह फैलाते हैं और बहुत तरह की अन्य गतिविधियां करते हैं, इनसे भी प्रवाल द्वीपों को नुकसान पहुंचता है। अब देख लेते हैं कोरल ब्लीचिंग क्या है। जब तापमान, प्रकाश या पोषण में किसी में भी परिवर्तन के कारण प्रवालों पर तनाव बढ़ता है तो वे अपने ऊतकों के निवास करने वाले सहजीवी शैवाल जूजैंथिली को निष्कासित कर देते हैं, जिस कारण प्रवाल सफ़ेद रंग में परिवर्तित हो जाते हैं। एक्चुअली क्या होता है, प्रवाल जो होते हैं वो एक तरह के शैवाल जिन्हें जूजैंथिली कहा जाता है उनके साथ सहचर्य में जीते हैं, ठीक है। लेकिन अगर वो किसी तरह का तनाव में आते हैं, किसी बाहरी प्रभाव के कारण किसी प्रकार का उन पर स्ट्रेस होता है, तो वो इस सहजीवी शैवाल को निष्कासित कर देते हैं और ये इसी शैवाल के कारण उनका रंग होता है, ठीक है। अब चूंकि ये मतलब शैवाल को निष्कासित कर देते हैं, मतलब एक्सट्रैक्ट कर देते हैं, हटा देते हैं, इस कारण से प्रवाल जो है वो सफ़ेद रंग में परि-, परिवर्तित हो जाते हैं, जिन्हें कोरल ब्लीचिंग या प्रवाल विरंजन कहते हैं। बार बार होने वाले ब्लीचिंग से जलवायु परिवर्तन की वजह से आने वाले चक्रवातों और अब महासागर अम्लीकरण इत्यादि के कारण जो प्रवाल निर्माण को धीमा करने वाला के अलावा तलछट विघटन का भी कारण बनता है, के कारण लक्षद्वीप में प्रवालों को एक साथ तीन तीन बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है। हमारे जैसा आप जानते हैं लक्षद्वीप भी जो है वो मूंगे की चट्टान से बना है। प्रवाल भित्ति वहाँ पर भी बहुत अधिक संख्या में पाई जाती है, अधिक क्षेत्र में पाई जाती है। तो इन्हें भी इन्हें भी जो है इन सभी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। अब भारत में प्रवाल भित्तियाँ कहाँ कहाँ है वो भी देख लेते हैं। बीपीएससी में क्वेश्चन भी पूछा गया था, पिछला जो आपका सिक्सटी फिफ्थ बीपीएससी है उसमें क्वेश्चन भी प्रवाल भित्तियों पर पूछा गया था कि भारत में कहाँ कहाँ प्रवाल भित्तियाँ पाई जाती हैं। तो देख लेते हैं, भारत में कई जगहों पर प्रवाल भित्तियाँ पाई जाती हैं। भारत में प्रवाल भित्तियाँ तीन हजार बासठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विकसित है, मतलब विस्तृत है। कई प्रवाल प्रजातियों को बाघ के समान ही वन्य वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची एक में शामिल किया, कल संरक्षण प्रदान किया जा रहा है। तो यह अनुसूची एक में शामिल है, किसमें? वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 में। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा, यह इंपॉर्टेंट है। ठीक, आगे देख लेते हैं। एक तरफ जहां प्रवाल भित्तियां मछलियों की प्रजातियों की विविधता को बचाए रखने में सहायता करती हैं, वहीं उन पर स्थानीय समुदाय अपनी आजीविका के लिए निर्भर करते हैं। लक्षद्वीप में ये चक्रवातों के लिए अवरोधक का कार्य कर तटीय कटाव की रोकथाम में भी सहायता करते हैं। लक्षद्वीप समूह के प्रवाल तंत्रों का अध्ययन करने वाले वैज्ञानिकों का कहना है कि महासागरीय अम्लीकरण काफी चिंता का विषय है, क्योंकि हिंद महासागर में बहुत से प्रवाल पहले से ही निवल रूप से नष्ट होने की अवस्था में है, पहले से ही ये संकटग्रस्त स्थिति में है। और उसके अलावा जो महासागरीय अम्लीकरण हो रहा है, किसके कारण? CO2 के कारण, जो कार्बन डाइऑक्साइड उसमें मिलता जा रहा है उसके कारण, तो इससे इनके नष्ट होने की पूरी संभावना बनी हुई है। इसके अलावा अंडमान निकोबार, कच्छ की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, नेत्रानी और मालवा में भी प्रवाल भित्तियाँ पाई जाती हैं। तो देख सकते हैं आप लोग, अंडमान निकोबार हो गया, कच्छ की खाड़ी हो गई, मन्नार की कच्छ की खाड़ी हो गई आपकी गुजरात में, ठीक है, जिसको कच्छ का रण भी कहा जाता है। मन्नार की खाड़ी हो गई जो कि भारत और श्रीलंका को जोड़ती है, ठीक है। नेत्रानी और मालवा, मालवा आप जानते हैं मध्य प्रदेश के आसपास का पठार है, तो वहाँ पर भी प्रवाल भित्तियाँ पाई जाती हैं। अब कुछ प्रीलिम्स फैक्ट्स देख लेते हैं, छोटे छोटे पॉइंट होते हैं। गूगल क्लाउड क्षेत्र, गूगल ने वर्ष 2021 तक दिल्ली में भारत का अगला क्लाउड क्षेत्र खोलने की घोषणा की है। तो भारत का, में दूसरा जो क्लाउड क्षेत्र होगा गूगल का, वो दिल्ली में होगा, ठीक है, 2021 तक बनेगा। यह भारत में गूगल का दूसरा क्लाउड क्षेत्र होगा। इससे पहले गूगल ने अपना पहला क्लाउड क्षेत्र कहाँ खोला था? 2017 में मुंबई में खोला था। तो यह याद रखने का पॉइंट है कि पहला जो है वो मुंबई में खोला था और दूसरा जो है वो आपका दिल्ली में खोलने वाला है 2021 तक। वर्तमान में एशिया प्रशांत क्षेत्र में गूगल के 22 क्लाउड क्षेत्र है, यह याद रखने की जरूरत नहीं है। गूगल क्लाउड सेवाएं दक्षिण अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, एशिया, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया में उपलब्ध है। मतलब पाँच महाद्वीपों में यह उपलब्ध है। गूगल क्लाउड क्षेत्रों में डाटा संग्रहित किया जाता है। ये डाटा स्टोरेज क्षेत्र कई कंपनियों को अपना डाटा स्टोर करने और सुरक्षित करने में मदद करते हैं। हम लोग भी जो गूगल ड्राइव वगैरह की मदद से जो संरक्षित करते हैं अपना डाटा, या फिर आप देखते हैं जो मोबाइल में आपका गूगल अकाउंट होता है वह आपके कॉन्टैक्ट से और गैलरी से बाकी सब चीज़ों से सिंक होता है। कहने का मतलब आपका जो भी डाटा होता है वो गूगल क्लाउड में स्टोर होता है, ठीक है। तो इसके लिए जो है क्लाउड क्षेत्र भारत में दूसरा दिल्ली में बनाने जा रहा है और पहला आपका मुंबई में ऑलरेडी 2017 में बन चुका है। दूसरा पॉइंट देख लेते हैं हम लोग, सेबी स्कोर्स ऐप। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी ने निवेशकों के लिए एक mobile app SEBI scores launch किया है, ठीक है। किसके लिए है? तो निवेशकों के लिए है। किसने किया है? तो सेबी ने किया है, ठीक है। तो ये सेबी स्कोर्स ऐप जो है वो सेबी ने विकसित किया है, ये आप याद रखिएगा। हो सकता है कि परीक्षा में सेबी ना दे, केवल स्कोर्स ऐप दे दे, तो वो भी याद रखिएगा कि स्कोर्स ऐप जो है वो सेबी से संबंधित है। इस ऐप के माध्यम से निवेशक सेबी की शिकायत निपटान प्रणाली स्कोर्स में अपनी शिकायतें दर्ज कर सकते हैं। जो ये स्कोर्स है वो दरअसल क्या है, आपका ग्रीवेंस रिड्रेसल सिस्टम है, ठीक है। स्कोर्स प्लेटफॉर्म पर निवेशक लिस्टेड कंपनियों, रजिस्टर्ड इंटरमीडियरीज और मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्टीट्यूशंस के विरुद्ध सेबी से ऑनलाइन शिकायत कर सकते हैं। सेबी की स्थापना देख लेते हैं सेबी के बारे में। सेबी की स्थापना भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के प्रावधानों के अनुसार 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को हुई थी, तो यह याद रखिएगा। इसका मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में है, यह भी याद रखिएगा। इसका मुख्य कार्य प्रतिभूति सिक्योरिटीज में निवेश करने वाले निवेशकों के हितों का संरक्षण करना है। तो सेबी के बारे में ये दो पॉइंट याद रखिएगा। उन्नीस सौ बानवे में इसकी स्थापना हुई थी, पहला ये, और दूसरा ये कि मुख्यालय इसका मुंबई में है, ठीक है। और बाकी स्कोर्स ऐप जो है वो सेबी से संबंधित है और यह एक ग्रीवांस रिड्रेसल सिस्टम है। औरंगाबाद हवाई अड्डा के बारे में देख लेते हैं। महाराष्ट्र सरकार ने औरंगाबाद हवाई अड्डे का नाम बदलकर छत्रपति संभाजी महाराज हवाई अड्डा करने का निर्णय लिया है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की अध्यक्षता में हुई राज्य मंत्री <clears throat> राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में यह निर्णय लिया गया। औरंगाबाद हवाई अड्डा महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है, यह तो नॉर्मल सी पॉइंट है, ठीक है। देख लेते हैं अगला, पेरिस डे क्यूबेलर। संयुक्त राष्ट्र संघ के पूर्व महासचिव पेरिस डे क्यूबेलर का 5 मार्च 2020 को निधन हो गया। चूंकि यह संयुक्त राष्ट्र के पूर्व महासचिव हैं इसलिए यह इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो पेरिस डे क्यूबेलर ये नाम याद रखिएगा। वे वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी से लेकर इक्यानवे तक, मतलब लगभग 10 सालों तक संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव रहे थे। पेरिस डे क्यूबेलर इराक ईरान युद्ध और अल सल्वाडोर में चल रहे गृह युद्ध के दौरान संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख रहे थे। तो इनके समय की जो प्रमुख घटनाएं हैं वो है ईरान इराक युद्ध और अल सल्वाडोर में गृह युद्ध, ठीक है, यह भी याद रखिएगा। अब देख लेते हैं नेक्स्ट विमल जुल्का। विमल जुल्का को केंद्रीय सूचना आयोग, केंद्रीय सूचना आयोग सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन का नया मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया गया। इससे पहले यह क्या थे? सूचना आयुक्त थे, ठीक है। तो इनको मुख्य सूचना आयुक्त जो है वो नियुक्त किया गया है। और इससे पहले जो मुख्य सूचना आयुक्त थे उनका नाम था सुधीर भार्गव, जो कि 11 जनवरी को रिटायर हुए हैं, ठीक है। तो पहले वाला भी याद रखिएगा सुधीर भार्गव, और अभी जो हुए हैं उनका भी नाम याद रखिएगा विमल जुल्का। सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत केंद्रीय सूचना आयोग का गठन 12 अक्टूबर 2005 को किया गया था। यह भी याद रखिएगा कि केंद्रीय सूचना आयोग का गठन कब किया गया था, 2005 में। डेट याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन वर्ष जरूर याद रखिएगा, ठीक है। आयोग की आयोग की अधिकारिता सभी केंद्रीय लोक प्राधिकारियों पर है। आयोग की शक्तियां और कार्य सूचना अधिकार अधिनियम, ठीक है, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट की धारा 18, 19, 20 और 25 में उल्लिखित है। यह भी याद रखिएगा किस किस एक्ट में उल्लिखित है, किस किस धारा में उल्लिखित है, ठीक है, यह भी याद रखना है। अब देख लेते हैं महाराजा रंजीत सिंह के बारे में। बीबीसी वर्ल्ड हेरिटेज मैगजीन द्वारा कराए गए सर्वेक्षण में महाराजा रंजीत सिंह का चयन विश्व के सर्वकालिक सबसे महान नेता के रूप में किया गया है, ठीक है। तो बीबीसी ने यह सर्वे कराया था, वर्ल्ड हिस्ट्री मैगजीन जो है बीबीसी का, उसके द्वारा यह सर्वेक्षण कराया गया था, जिसमें महाराजा रंजीत सिंह का चयन सर्वकालिक सबसे महान नेता के रूप में किया गया है, ठीक है। अब कुछ वन लाइनर्स देख लेते हैं। जिस अंतर्राष्ट्रीय पत्रिका द्वारा इंदिरा गांधी को 100 वुमेन ऑफ द ईयर सूची में शामिल किया गया है, तो ये टाइम पत्रिका है, ठीक है। नासा द्वारा जुलाई 2020 में निर्धारित मंगल मिशन के लिए बनाए गए रोवर का क्या नाम रखा गया है, तो परसर्वेंस रखा गया है, ठीक है, परसर्वेंस, ठीक है। जुलाई 2020 में लॉन्च होगा नेक्स्ट हमारा मंगल मिशन, ठीक है, और इसके लिए जो रोवर का नाम रखा गया है वो परसर्वेंस रखा गया है। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। वैज्ञानिकों द्वारा किए गए, अच्छा एक और आप आंसर बताइएगा कि जो हमारा चंद्रयान टू मिशन था उसमें जो रोवर था उसका नाम क्या रखा गया था, ठीक है, इसको कमेंट में जरूर लिखिएगा। वैज्ञानिकों द्वारा किए गए शोध के अनुसार जिस पौधे से जुड़े एंडोफाइटी कैक्टिनो एंडोफाइटी कैक्टिनोबैक्टीरिया इन पौधों के विकास तथा कवकनाशी गतिविधियों को बढ़ावा देते हैं, तो ये है चाय के पौधे, ठीक है।
और ये एंडोफाइटी कैक्टिनोबैक्टीरिया किससे जुड़े होते हैं? तो चाय के पौधों से जुड़े होते हैं, ठीक है। और ये कवकनाशी गतिविधियों को बढ़ावा देते हैं। गूगल ने जिस भारतीय शहर में 2000, ये तो क्लाउड क्षेत्र के बारे में हम लोग पढ़ ही चुके हैं। बांग्लादेश बौद्ध कृष्टि प्रचार संघ के प्रमुख का नाम जिसका हाल ही में निधन हो गया है, तो ये शुद्धानंद महात्रो जो थे वो बांग्लादेश के बौद्ध कृष्टि प्रचार संघ के प्रमुख थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, ठीक है। देख लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट। आरबीआई ने हाल ही में नकदी संकट से जूझ जूझ रहे निजी क्षेत्र के जिस बैंक पर रोक लगाते हुए उसके निदेशक मंडल को भंग कर दिया है, यस बैंक। तो ये मामला तो लगातार सुर्खियों में है, याद रखिएगा। हाल ही में जिस देश ने इजराइल फिलिस्तीन विवाद को लेकर अपने रुख पर कायम रहते हुए संयुक्त राष्ट्र में फिलिस्तीन के पक्ष में मतदान किया है, तो वो भारत है। भारत और इजराइल की दोस्ती बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन भारत ने फिलिस्तीन के पक्ष में मतदान किया है, क्योंकि भारत जो है वो इजराइल और फिलिस्तीन दोनों से बराबर की दोस्ती रखना चाहता है। हाल ही में ब्रिटिश कोलंबिया विश्वविद्यालय के खगोलविदों द्वारा जितने नए ग्रहों की खोज की गई है, कितने नए ग्रह की खोज की गई है, तो सत्रह नए ग्रहों की खोज की गई है। किसके द्वारा? ब्रिटिश कोलंबिया विश्वविद्यालय के खगोलविदों के द्वारा, ठीक है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री ने हाल ही में स्वच्छ भारत अभि मिशन ग्रामीण के किस चरण की शुरुआत की है, तो दूसरे चरण की शुरुआत की की गई की है, ठीक है। जिस अब ये ये जो क्वेश्चंस होते हैं ना, ये बीपीएससी वगैरह के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि पिछली बार जो है बीपीएससी में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जो दिव्यांगों के लिए जो डिक्शनरी बनाई गई थी उसका कौन सा संस्करण जारी किया गया है, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए याद रखिएगा कि दूसरा संस्करण है ये। जिस विश्व चैंपियन बैडमिंटन खिलाड़ी को हाल ही में चौथे बार टाइम्स ऑफ इंडिया स्पोर्ट्स पुरस्कारों में वर्ष का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया है, तो यह पीवी सिंधु है, ठीक है। टाइम्स ऑफ इंडिया स्पोर्ट्स पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया है पीवी सिंधु को। हाल ही में जिस खिलाड़ी ने 500 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले इतिहास के पहले क्रिकेटर बने हैं, तो वो केरॉन पोलार्ड बने हैं, ठीक है। 500 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले पहले क्रिकेटर बने हैं केरॉन पोलार्ड। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के अनुसार केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जितने सरकारी बैंकों के विलय से चार बैंक बनाने को मंजूरी दी है, तो अभी फिलहाल दस जो विलय करके दस बनाया गया था, अब उस दस को भी जो है विलय करके चार सरकारी बैंक केवल रह जाएंगे। इसकी मंजूरी जो है निर्मला सीतारमन के अनुसार के अनुसार केंद्रीय मंत्रिमंडल ने दे दी है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईपीएफओ ने वित्त वर्ष 2019-20 के लिए ब्याज दरें आठ दशमलव छः पाँच फीसदी से घटाकर जितने फीसदी कर दी है, तो आठ दशमलव पाँच जीरो फीसदी कर दी है। यह कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको नहीं भी याद रखेंगे तो चलेगा। आंकड़े ज़्यादातर पूछे नहीं जाते हैं।
खास करके जो अच्छे स्तर के एग्जाम होते हैं उसमें नहीं पूछे जाते, और ये आंकड़े बदलते रहते हैं, इसलिए ये आंकड़े पूछे नहीं जाते हैं जनरली। भारतीय नौसेना ने कोरोना वायरस के लगातार मामलों को देखते हुए हाल ही में जिस बहुराष्ट्र मेगा नौसैनिक अभ्यास को टाल दिया है, तो मिलन 2020 को टाल दिया गया है, ठीक है। रामनाथ कोविंद ने, अच्छा ये कमेंट में लिखिएगा कि मिलन 2020 जो है वो किस किस देश के, मतलब भारतीय नौसेना तो है ही, भारतीय नौसेना के साथ किस देश की नौसेना का अभ्यास है, ठीक है, यह कमेंट में लिखिएगा। तो दो क्वेश्चन आपके लिए हो गए। रामनाथ कोविंद ने हाल ही में भारतीय राष्ट्रपति भवन में आयोजित एक समारोह में जितने मेधावी कलाकारों को इकसठवें वार्षिक ललित कला अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया है, तो यह संख्या कितनी थी? पंद्रह थी, ठीक है। और यह ललित कला अकादमी पुरस्कार का कौन सा वर्जन था? इकसठवां वर्जन था, यह भी याद रखिएगा। विशेष ये, अच्छा ये भी कमेंट में लिखिएगा ललित कला अकादमी पुरस्कार जो है वो किस क्षेत्र में दिया जाता है। वैसे तो नाम से ही अंदाज़ा लग जाएगा, लेकिन फिर भी लिखिएगा। बीसीसीआई की सलाहकार समिति ने हाल ही में जिसे टीम इंडिया का मुख्य चयनकर्ता नियुक्त किया है, तो वो सुनील जोशी को किया है, ठीक है। सुनील जोशी को मुख्य सिलेक्शन चयनकर्ता चुना गया है। उत्तराखंड सरकार द्वारा जिस क्षेत्र को राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित किया गया है, तो गैरसैंण, ठीक है। उत्तरा ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है उत्तराखंड पीसीएस के लिए भी और उत्तराखंड के अन्य एग्जाम के लिए भी और बाकी एग्जाम्स के लिए भी यह इंपॉर्टेंट हो जाता है। उत्तराखंड सरकार द्वारा किस राज्य को अपनी ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित किया गया है, तो गैरसैंण। वह देश जो विश्व में निःशुल्क सार्वजनिक परिवहन की सुविधा कर प्रदान करने वाला पहला देश बन गया है, तो यह लग्जमबर्ग है। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। भारत में राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस जिस दिन मनाया जाता है, चार मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाया जाता है, जिसे तुर्की में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है संजय कुमार पांडा। इसके बारे में हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही है, मतलब अभी के लिए बस इतना ही है। आज तो खैर हम लोग पूरा करंट अफेयर्स करेंगे, तो अभी के लिए बस इतना ही है। बस इतना कहूँगा कि वीडियो को देखिए, लगातार देखिए। आप लोग देखना बंद कर देते हैं, दो तीन दिन मैंने वीडियो नहीं दिया तो आप लोगों ने पिछले वीडियो देखे ही नहीं, तो ठीक है, वीडियो देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए, ठीक है। बस इतना ही कहूँगा। जितना ज़्यादा आप लोग लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करेंगे उतना ज़्यादा मेरा मनोबल बढ़ेगा, उतने अच्छे अच्छे वीडियोज़ मैं लेकर के आऊँगा और लगातार वीडियो जारी रहेगा। कुछ मजबूरियाँ थी, कोचिंग खोलना था, इस कारण से वीडियो जो है थोड़ा देर से आया, लेकिन डेली आएगा। और आज तो खैर तीन चार वीडियो में डाल दूंगा जिसमें पूरा करंट अफेयर्स अपडेट हो जाएगा, ठीक है। तो आज अभी के लिए बस इतना ही, चलता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम। खूब बढ़िया से होली एंजॉय किए होंगे आप लोग, ये मेरी शुभकामनाएं हैं। आगे भी एंजॉय करते रहिए और कोरोना वायरस से डरने की ज़रूरत नहीं है। आजकल बहुत ज़्यादा पैनिक फैला हुआ है कोरोना वायरस को लेकर के, बहुत ज़्यादा भय का वातावरण बनाया जा रहा है, तो उससे उसके बारे में भी मैं नोट्स लिखा हूँ, वो भी आपको आज दूंगा। तो कुछ ज़्यादा पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ी सी सावधानी बरतनी है। सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है और आप लोगों को एहतियातन जितने भी कदम उठाने हैं उसकी जानकारी दी ही जा रही है, तो कोई भी पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। हमारे भारतीय संस्कृति में इतने ज़्यादा एंटीवायरल तत्व मौजूद हैं ना, और जित जिनका डेली हम लोग इस्तेमाल करते हैं, तो स्थानीय रूप से यह संक्रमण कभी हो ही नहीं सकता है। विदेशियों से संक्रमण अभी तक जितना भी हुआ है वो हुआ है, और आगे भी जो संक्रमण होगा वो विदेशियों से ही संभावना है। भारत में स्थानीय तौर पर इस संक्रमण की संभावना नहीं प्रतीत होती है। और अभी तक केवल दो लोगों की मृत्यु हुई है, दोनों बुजुर्ग थे, उनको पहले से भी बहुत सारी बीमारियां थीं, तो इसलिए इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। तीन परसेंट मात्र मोर्टेलिटी रेट है और चौदह दिन का तो उसका लाइफ स्पैन ही है वायरस का, तो कोई बड़ी चीज़ नहीं है। दस लोग तो ठीक होकर के जा भी चुके हैं घर, और डेली ठीक होकर के लोग घर जा भी रहे हैं, तो फिर इसके लिए डरने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलता हूँ, जय हिंद, वंदे मातरम।